आई पोर आड्मिक लियंद देखने मिल यह दोनों विरें फोन्स वकई के साथ देखने मिलते हैं जो प्धेotive आईपन मटेरियल पोई है और है यह प्लस पूर्इट में हैð ऐसमें आप इस में एक इक 20 अच्छन बटन Пट繋कर हो यह पे जो कि आपको multiple functions के लिए use कर सकते हो पहले इसमें आपको से silent बटन देखने मिलता था इसमें भी multiple functions आप यहां पर देख सकते हो यह आपको silver titanium color में आपको दिखा रहा हो इसमें आपको overall बहुत काफी अच्छा लुक देखने मिलता है इसके frame adjust curve की हुए थोड़े तो यह हाथ में comfortable feel ह होता है बहुत और यह है 15 pro max जिसका आप overall look देख सकते हो यह काफी lightweight है as computer old pro max series titanium frame के वहाए सब बहुत हलके हो गया iPhone तो इसे लगी नहीं रहा है कि यह pro max series मुने हाथ में लिया हुआ है यह इतना lightweight feel हो रहा है मुझे हाथ में iPhone 15 में आपको 48 MP का main camera देखने मिलता है जिसमें आप आपको चार मोड दिये हुए 50.5 x 1 x 2 x 3 x और इंट्रेस्टिंग बात तो यह है कि आपको 1 x में भी तीन जूम मोड देखने मिलते है 1 x जूम में आपको जो तीन जूम मोड देखने मिलते है उसके बारे में आपको बताता हूँ मैं अब देख सकते हो यहाप है मैं अगर 1 x आपके क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर 28 mm, 35 mm and 24 mm ऐसे तीन टाइप के जूम है आइफून 15 pro max में भी आपको सेम जूम फीचर देखने मिलते है बस यहाँ पर आपको देखने मिलते है एक एक्स्ट्रा जूम जैसे जो कि है 5 x जूम देखो इसमे आप क्लियरटी देख सकते हो आप देख सकते हो यहाँ पर pro series में 4 color variations है यह है titanium black color जो कि आप देख रहे हो अब ही इसमें आपको बहुत अच्छा look देखने मिलता है मुझे old iPhones में black color पसंद नहीं आता था बट सच में यह आइफोन में यह black color में बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इसमें matte finish दिया हुआ प्राइक में तो इसका logo visibility और camera visibility बहुत अच्छी तरह से दिखने हैं मिलता है यहाँ इसका display देख सकते हो आप इसमें आपको 2000 निक्स का brightness देखने मिलता है जो कि बहुत ब्राइट display आपको धूब में कोई पर problem नहीं होगी यूज करने है परसनली में बूल रहा हूँ इसमें बहुत अच्छे features दिये हुए एक interesting चीज जो आपको शॉक करतेगी यह iPhone अभी Type-C charger के साथ आता है जो कि आप भी नॉर्मल Type-C to Type-C charger से चार्ज कर सकते हो और इसके display में आपको देखने मिलता है always on display का feature जो कि stand by mode में बहुत अच्छा दि आता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राब एवर चैनल थैंक